Hello guys, technical knight में आपका स्वागत है। आज की जो अपडेट है वो SAIL steel authority of India limited इसके इसको बर्नपुर यूनिट की तरफ से आईटीआई डिप्लोमा वालों के लिए एसीटीटी यानी कि अटेंडेंट कम टेक्नीशियन ट्रेनिंग और OCTT operator cum technician training की परमानेंट वैकेंसी निकल के आई हुई है। तो इस वीडियो में डिटेल्स में डिस्कस करेंगे क्या होगी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, क्या है सिलेक्शन प्रोसेस, एप्लीकेशन फीस क्या होने वाली है। तो देखिए, हमें सेल की ऑफिशियल साइट पर इसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो डायरेक्ट वेबसाइट पर आ जाएंगे। और जो भी करना चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें, क्योंकि इस चैनल पर आपको टेक्निकल जॉब से रिलेटेड सारी इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड की जाती है। जैसा कि आप देख सकते हैं, यहाँ पर लिखा हुआ है IISCO steel plant advertisement for recruitment to various post in non executive. जो भी आईटीआई और डिप्लोमा वालों के लिए होती है वो नॉन एग्जीक्यूटिव कैडर की होती है। तो यहाँ पर क्लिक करके फुल नोटिफिकेशन की डाउनलोड कर लेते हैं और देखते हैं क्या क्या इंपॉर्टेंट चीज़ इसमें मेंशन की गई हैं। जैसा कि आप इसके अंदर देख सकते हैं, हमने वहाँ पर क्लिक करके पीडीएफ डाउनलोड कर लिया। ये पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम ग्रुप पर मिल जाएगी। Steel authority of India limited IISCO steel plant Burnpur, जो कि वेस्ट बंगाल में स्थित है। उनतीस दिसंबर दो हज़ार तेईस की अपडेट है। एडवर्टीजमेंट नंबर देख सकते हैं। देखिए, steel authority of India limited एक महारत्न कंपनी है। डिटेल्स ऑफ पोस्ट के बारे में बात करते हैं, जो कि A C T T I T I वालों के लिए होगी, जिसमें फोर्टी नंबर वैकेंसी रखी गई है। पे स्केल आपका पच्चीस हज़ार रुपये सत्तर से लेके पैंतीस हज़ार सत्तर रुपये रखा गया है, यानी कि बेसिक आपका पच्चीस हज़ार हो जाएगा। जैसे आपकी दो साल की ट्रेनिंग कंप्लीट होगी, लगभग आपको पैंतीस से चालीस हज़ार सैलरी मिल जाएगी इन हैंड। देखिए, फिटर की टोटल छः वैकेंसी है। कैटेगरी वाइज यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूशन दिया हुआ है, तो जिस भी कैटेगरी से आप बिलोंग करते हैं उस कैटेगरी की वैकेंसी देख लीजिएगा। इलेक्ट्रीशियन की बारह सीटें रखी गई हैं, टर्नर की तीन सीट हैं, ईओटी क्रेन ऑपरेटर की नौ सीट है, वेल्डर की पाँच सीटें हैं और हैवी व्हीकल ड्राइवर की पाँच सीटें रखी गई हैं। इसी प्रकार operator cum technician training boiler operation जो कि एस थ्री की होगी, तीन नंबर वैकेंसी रखी गई है, जिसमें छब्बीस हज़ार छः सौ रुपये बेसिक होगा। Attendant cum technician training boiler attendant S one जिसमें भी तीन नंबर वैकेंसी रखी गई है, इसमें पच्चीस हज़ार सत्तर रुपये बेसिक रखा गया है। इसमें आपकी कोई भी ट्रेनिंग नहीं रखी जाएगी। Boiler cum technician training boiler operation में तीन सीटें जो कि यूआर की हो जाएंगी और अटेंडेंट कम टेक्नीशियन ट्रेनिंग में तीन ही सीटें जो कि यूआर की हैं। S C S T O B C W S वालों के लिए कोई भी सीट नहीं है। यदि आप S C S T O B C से बिलोंग करते हैं तो आप यूआर कैटेगरी में ही फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। जैसे कि आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा, candidates belonging to reserve category may also apply against the unreserved post provided they fulfil the eligibility criteria for unreserved category. यानी कि जो भी अनरिजर्व कैटेगरी के एज क्राइटेरिया उससे आप बिलोंग करते हैं और एससी कैटेगरी में तो यूआर की पोस्ट पर भी अप्लाई कर पाएंगे। बात कर लेते हैं एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की। Operator cum technician training boiler operator में मैट्रिकुलेशन विद थ्री ईयर का डिप्लोमा करके रखें, मैकेनिकल से या फिर इलेक्ट्रिकल से या फिर केमिकल या फिर पावर प्लांट या फिर प्रोडक्शन या फिर इंस्ट्रूमेंटेशन इंजीनियर से अप्लाई कर पाएंगे। और आपके पास फर्स्ट क्लास का बॉयलर अटेंडेंट का सर्टिफिकेट ऑफ कॉम्पिटेंसी होना अनिवार्य है, यानी कि दोनों चीज़ें होंगी तभी आप अप्लाई कर पाएगा। मैक्सिमम एज लिमिट थर्टी से रखी गई है, जो कि अठारह एक दो हज़ार चौबीस से काउंट की जाएगी। ये जो एज कैटेगरी आपकी you R E W S वालों के लिए, यहाँ पे एस सी एस टी को पाँच साल का, ओ बी सी को तीन साल का एज रजिस्ट्रेशन भी देखने को मिल जाएगा। इसी प्रकार attendant cum technician boiler attendant के लिए मैट्रिकुलेशन विद फुल टाइम का आईटीआई या फिर NAC from NCVT in trade of fitter, rigger या फिर इलेक्ट्रीशियन या फिर टर्नर से किए हैं रिकॉग्नाइज इंस्टीट्यूट से अप्लाई कर पाएंगे। और आपके पास सेकेंड क्लास का बॉयलर अटेंडेंट सर्टिफिकेट भी जरूरी है। Attendant cum technician training electrician जो कि ट्रेनिंग वाली है, 28 साल मैक्सिमम एज लिमिट रखी गई है। इसमें मैट्रिकुलेशन विद फुल टाइम का आईटीआई या फिर NSC from NCVT in electrician trade से करके अप्लाई कर पाएंगे, कोई भी एक्सपीरियंस रिक्वायर्ड नहीं है। अटेंडेंट कम टेक्नीशियन ट्रेनिंग फिटर में भी आपका फिटर से आईटीआई होना चाहिए, कोई भी एक्सपीरियंस रिक्वायर्ड नहीं। मैक्सिमम एज लिमिट 28 ईयर्स रखी गई है। Attendant cum technician training turner की पोस्ट जो कि 3 सीटें रखी गई हैं, टर्नर ट्रेड से आपने आईटीआई करके रखा है, कोई भी एक्सपीरियंस रिक्वायर्ड नहीं है। वेल्डर में वेल्डर से आपने आईटीआई करके रखा है, कोई भी एक्सपीरियंस रिक्वायर्ड नहीं है। Attendant cum technician training EOT crane operator में आपने matriculation with full time ITI NCVT in fitter या फिर रिगर या फिर टर्नर या फिर इलेक्ट्रीशियन से करके रखें और आपके पास मिनिमम 1 ईयर का एक्सपीरियंस है operation of EOT crane of 120 ton अथवा मोर कैपेसिटी, यानी कि आपके पास एक साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए क्रेन ऑपरेशन में। Attendant cum technician training heavy vehicle driver में 5 सीटें रखी गई हैं, जिसमें आपके पास matriculation with valid heavy motor vehicle driving licence होना चाहिए और आपके पास एक साल का पोस्ट क्वालिफिकेशन एक्सपीरियंस होना चाहिए आफ्टर मैट्रिकुलेशन के बाद in operation of haul pack dumper या फिर हाइड्रोलिक मोबाइल क्रेन या फिर बुलडोजर या फिर चेन मोल्टेड लोडर या फिर व्हील लोडर या फिर हाइड्रोलिक एक्सकेवेटर या फिर हाइड्रोलिक सॉल, इन किसी में से एक चीज़ का आपका एक साल के बाद एक्सपीरियंस चाहिए। बात करते हैं एबलमेंट्स एंड अदर बेनिफिट्स की। जो operator cum technician training boiler operation में, उसमें आपका एस थ्री ग्रेड डायरेक्ट मिल जाएगा, कोई भी ट्रेनिंग नहीं रखी गई है। Attendant cum technician training boiler attendant में एस वन ग्रेड मिल जाएगा, जिसमें पच्चीस हज़ार सत्तर रुपये बेसिक से स्टार्ट हो जाएगा, कोई भी ट्रेनिंग नहीं रखी गई है। और इसके साथ आपको काफ़ी सारे बेनिफिट्स देखने को मिल जाएंगे, provident fund, gratuity, DNS allowance, and other allowances देखने को मिल जाएंगे। इसी प्रकार आपके attendant cum technician training training जो पोस्ट है आपकी, इसमें पहले साल आपको बारह हज़ार नौ सौ रुपये मिलेगा और दूसरे साल पंद्रह हज़ार। जैसे आपकी 2 साल की ट्रेनिंग कंप्लीट हो जाएगी उसके बाद ही आपका एस वन ग्रेड में पच्चीस हज़ार सत्तर रुपये बेसिक हो जाएगा, यानी कि आपको लगभग पैंतीस से चालीस हज़ार रुपये सैलरी इन हैंड मिल जाएगी। बात करते हैं मोड ऑफ सिलेक्शन का, तो सबसे पहले आपका सीबीटी होगा, उसके बाद आपका स्किल टेस्ट होगा। स्किल टेस्ट में आपको वन रेशियो थ्री के रेशियो में बुलाया जाएगा। सीबीटी के आधार पर आपका सिलेक्शन होगा। स्किल टेस्ट आपका क्वालिफाई इन नेचर होगा, यानी कि आपको स्किल टेस्ट में पास होना होगा और सीबीटी में आपको स्कोर लाना होगा, यानी कि फाइनल सिलेक्शन सीबीटी के आधार पर रखा गया है। और सीबीटी में आपको यूआर, ओबीसी, ईडब्ल्यूएस वालों के लिए फिफ्टी परसेंट मार्क्स लाना अनिवार्य है और एससी, एसटी, पीडब्ल्यू कैंडिडेट के लिए फोर्टी परसेंट मार्क्स लाना अनिवार्य है। फिजिकल स्टैंडर्ड के बारे में बात करते हैं तो हाइट आपकी मिनिमम 155 सेंटीमीटर मेल के लिए और फीमेल के लिए 143 सेंटीमीटर। वेट आपका 45 केजी मिनिमम और 35 केजी आपका फीमेल का मिनिमम होना चाहिए। फीस के बारे में बात करते हैं, operator cum technician training boiler operator में पाँच सौ रुपये एप्लीकेशन फीस रखी गई U R O B C E W S वालों के लिए डेढ़ सौ रुपये एप्लीकेशन फीस रखी गई S T S T P W ex serviceman departmental candidate के लिए। Attendant cum technician training I T I की जो पोस्ट है इसमें तीन सौ रुपये एप्लीकेशन फीस रखी गई है U R O B C E W S वालों के लिए सौ रुपये एप्लीकेशन फीस रखी गई है S C S T P W ex serviceman departmental candidate के लिए। Attendant cum technician training boiler attendant की तीन सौ रुपये एप्लीकेशन फीस रखी गई है U R O B C E W S वालों के लिए, S C S T P W के लिए सौ रुपये एप्लीकेशन फीस रखी गई है। इंपॉर्टेंट डेट के बारे में बात करते हैं, इसका ऑनलाइन एप्लीकेशन उनतीस दिसंबर दो हज़ार तेईस स्टार्ट हो चुका है, जिसकी क्लोजिंग डेट अठारह जनवरी दो हज़ार चौबीस देखने को मिल जाएगी, यानी कि आपके पास लगभग सत्रह से अठारह दिन समय है। अप्लाई करने के लिए सिंपली सबसे पहले आपको लॉगिन पर क्लिक करना होगा। यहाँ पर लॉगिन पर क्लिक कर देते हैं। लॉगिन पर क्लिक करने के बाद जैसे ही नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पर आपको देखने को मिलता है application window is now available to apply for various post in non executive cadre IISCO steel plant advertisement number, जो कि लास्ट डेट अठारह एक दो हज़ार चौबीस रखी गई है। तो नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पर रजिस्टर हेयर पर क्लिक करके रजिस्ट्रेशन कर लेंगे। उसका जैसे रजिस्ट्रेशन हो जाता है आपका, रजिस्टर्ड यूजर पर क्लिक करके लॉगिन आईडी और पासवर्ड फिल करके आपको रजिस्ट्रेशन जिससे हो जाएगा, आपको फिल कर लेना एप्लीकेशन। सो गाइस, एक अपडेट देनी थी, वीडियो पसंद आने पर वीडियो को लाइक करें, चैनल को अभी सब्सक्राइब सब्सक्राइब जरूर कर ले। मिलते हैं अगली वीडियो पर, तब तक के लिए नमस्कार।